नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा नुस्खा बनाकर दिखाएंगे जिसका प्रयोग यदि आप हमारे द्वारा बताई गई विधि से करते हैं तो आपके शरीर की अनेक बीमारियां दूर हो जाएंगी। सौ साल तक आप हष्ट-पुष्ट जिएंगे, किसी भी बीमारी का आपको सामना नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए आपको बताते हैं नुस्खा। दोस्तों, आज का जो हमारा नुस्खा है वो सुबह की चाय से शुरू होता है। दोस्तों, जैसे कि आप सभी अपने घर में चाय बनाते होंगे, अक्सर चाय बनाते वक्त कुछ गलतियां कर देते हैं। गलतियां क्या, कमियां कर देते हैं, जिन कमियों के चलते दोस्तों आपके शरीर में अनेक बीमारियां लग जाती हैं। तो आज हम आपको उसी चाय को बनाने का सही तरीका बताएंगे और उसमें दो चीजें क्या डालनी है वो आपको बताएंगे कि जिनसे आपका शरीर Healthy रहेगा, स्वस्थ रहेगा और चाय का आपको नुकसान भी नहीं होगा। दोस्तों, चाय बनाने के लिए आप जिस तरह से पानी लेते हैं उस तरह से पानी लीजिए। जैसा कि मैंने ये आधा गिलास पानी लिया है, ये मैं दो बंदों के लिए बना रही हूँ चाय। तो आप जैसे कि आपके परिवार में जितने लोग रहते हैं उनके हिसाब से पानी ले लीजिए। अब दोस्तों इस पानी को गर्म कर लीजिए। जब ये पानी गर्म हो जाएगा तो उसी तरीके से जैसे कि आप चाय पत्ती डालते हैं उसी तरीके से आप चाय पत्ती डाल लीजिए। जितनी मात्रा में आप चाय पत्ती डालते हैं उतनी ही मात्रा में डाल लीजिए, इसमें कोई चेंज ना करिए। इसमें दोस्तों डालनी है आपने दो इलायची। इलायची के हमारे शरीर को काफी फायदे मिलते हैं। आप इससे वजन कंट्रोल में कर सकते हैं। इलायची में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं। मुंह का कैंसर इससे ठीक हो जाता है। त्वचा के कैंसर में भी ये काफी हेल्प करता है उसे ठीक करने में। दोस्तों, बढ़ते वजन से परेशान है यानी मोटापे से परेशान है तो आप अपनी डाइट में इलायची को जरूर शामिल करें। इलायची का सेवन करने से आपको नींद अच्छी आएगी, खराटे की समस्या भी आपकी दूर हो जाएगी। तो दो इलायची आपने इस तरीके से चाय में डालनी है। अब दोस्तों आपने इसमें डालना है एक चौथाई छोटा चम्मच दालचीनी पाउडर। इस तरह से दालचीनी दिखाई देती है। दालचीनी के हमारे शरीर को बेहद फायदे मिलते हैं। दोस्तों, जिन लोगों को खांसी रहती है, खांसी में ये चाय आराम करेगी। जुकाम रहता है, जुकाम हो गया है, उन रोगों में ये आपको राहत दिलाएगी। नाक के रोग हैं जैसे साइनस है, सांस ठीक से नहीं आता, तब भी ये चाय कारगर है। पेट फूलने जैसी बीमारी में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए आप दालचीनी का प्रयोग कर सकते हैं। दस्त को रोकने के लिए इसका प्रयोग कर सकते हैं। दिल के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। हमारी त्वचा के लिए भी दालचीनी काफी फायदेमंद होती है। असमय बुढ़ापा नहीं आता यदि आप दालचीनी का प्रॉपर सेवन करते हैं। दोस्तों, साइनस में दालचीनी काफी फायदा करती है। सांस लेने में दिक्कत आ रही है, सांस बिल्कुल आराम से आ जाता है जब आप दालचीनी का प्रयोग करते हैं। ये हमारी डायबिटीज को भी कंट्रोल रखने में हेल्प करती है। आंखों के रोगों में काफी फायदेमंद है दालचीनी। यहाँ तक कि दोस्तों यदि आपके दांतों में दर्द है, दर्द को दूर करने के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आपको भूख अच्छे से नहीं लग रही है तब भी आप दालचीनी का प्रयोग कर सकते हैं। जोड़ों के दर्द में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। और भी हमें काफी फायदे मिलते हैं दालचीनी से। हमारी भूख को बढ़ाती है, दर्द से आराम दिलाती है और खांसी ठीक करने में काफी हेल्प करती है। तो आपने एक चौथाई चम्मच दालचीनी का डाल लेना है चाय में। दालचीनी काफी फायदे देती है हमारे शरीर को। अब दोस्तों आपने दूसरी औषधि इसमें डालनी है केसर। ये केसर है, केसर के आपने तीन से चार धागे इस तरीके से डाल लेने हैं चाय में। दोस्तों केसर हमारे लिए काफी फायदेमंद है। केसर में डेढ़ सौ से ज्यादा औषधीय तत्व पाए जाते हैं और ये सर्दी में काफी फायदेमंद होता है। जो लोग बार बार बीमार पड़ते हैं यानी जिनकी immunity कमजोर है तो वो अपनी immunity को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों वीडियो को स्किप ना करें, लास्ट तक वीडियो देखें, क्योंकि मैं इस वीडियो में बच्चों को कैसे दें आप केसर, कैसे उनको सेवन कराएं वो भी आपको बताऊंगी। तो वीडियो आप देखते रहे। आर्थराइटिस से निजात पाने के लिए भी आप केसर का प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों कैंसर में भी ये काफी फायदा करती है। कैंसर में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। जिन लोगों को अनिद्रा है, नींद नहीं आती है प्रॉपर, वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सिर दर्द से राहत दिलाता है केसर। दोस्तों आपका pachan tantra बिगड़ा हुआ है, pachan tantra को सही करने के लिए आप केसर का प्रयोग कर सकते हैं। और दोस्तों आपके चेहरे की भी चमक बढ़ जाती है जब आप केसर का कंटिन्यू प्रयोग करते हैं। तो केसर से हमें काफी फायदे मिलते हैं। सर्दी जुकाम में भी ये काफी फायदे करती है। वैसे तो सर्दी जुकाम आपको नहीं लगेगा जब आप केसर कंटिन्यू प्रयोग करते हैं, लेकिन अगर लग भी जाए, सर्दी जुकाम हो भी जाए, तब भी आप केसर का प्रयोग कर सकते हैं। केसर सर्दी जुकाम से राहत दिलाएगी। इस तरीके से आपने केसर डालना है चाय में। दोस्तों अब जैसे आपने इसको उबाल देना है जैसे आप चाय बनाते हैं। अब दोस्तों ये उबल चुकी है, थोड़ा सा उबाल लीजिए इसको और उतना ही दूध डालें जितना आप हर रोज की चाय में डालते हैं। कम डालते हैं तो कम डाल लीजिए, अगर ज्यादा दूध प्रयोग करते हैं तो ज्यादा प्रयोग कर सकते हैं। जैसे आप अपनी चाय में डालते हैं दूध, उतनी मात्रा में दूध डाल लीजिए। और दोस्तों यहाँ पर आप adrak भी इसमें डाल सकते हैं, जैसा कि मैं ये बाद में डाल रही हूँ, आप ये पहले भी डाल सकते हैं adrak. जैसे ही आपने केसर डाला और दालचीनी डाली, उसी के साथ आप adrak भी डाल सकते हैं या फिर आप इस तरीके से डाल सकते हैं। अब दोस्तों इसको पकाना है और इसमें मीठा थोड़े लेट डालना है, क्योंकि अगर हम पहले मीठा डाल देते हैं और मीठे को पकाए जाते हैं चीनी को, तो ये हमारे लिए काफी हानिकारक साबित होती है। हमें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है यदि हम ऐसी चाय पीते हैं जिसमें मीठा पहले डाल लेते हैं। तो आपने मीठा इसमें बाद में डालना है। मीठा डाल के इसको कम ही पकाना है। दोस्तों इस तरीके से हमारी चाय तैयार हो गई है और आप इसका गरम-गरम सेवन करें। आपने दोस्तों कम से कम तीन बार तो ऐसी चाय बनाकर पीनी है हफ्ते में। अगर आप हर रोज भी बनाकर पीना चाहते हैं, आपको टेस्टी लगती है या फायदे मिलते हैं आपको, तो सर्दियों में कम से कम हर रोज बना सकते हैं। गर्मियों में कम से कम तीन दिन जरूर सेवन करें इस चाय का। और दोस्तों, चाय पीने से पहले आपने एक गिलास गुनगुना पानी जरूर पीना है। यदि आप खाली चाय ही पी लेते हैं उठकर तो उससे हमारे शरीर में एसिडिटी बनना स्टार्ट हो जाती है। तो एक बार एसिडिटी बन गई यानी तेजाब बन गया है तो उससे काफी बीमारियां हमारे शरीर को लग जाती हैं। सिर दर्द रहता है हमेशा, आपको उल्टियां लगती हैं और भी बहुत सारी बीमारियां आपकी शुरू हो जाती हैं यदि आप खाली पेट चाय ही सेवन करते हैं। तो इस तरीके से आपने चाय बनानी है और पानी पीने के बाद ही चाय का सेवन करना है। अब मैं आपको बताऊंगी कि बच्चों को केसर का सेवन कैसे कराएं। दोस्तों, बच्चों को जब कुछ भी अलग दिया जाता है यानी उनके शरीर के लिए जो फायदे करती हैं औषधियां उनको दी जाती हैं तो वो आसानी से नहीं लेते, वो खाते वक्त आनाकानी जरूर करते हैं। तो उनको भी कैसे देना है केसर, उनकी immunity कैसे बढ़ानी है वो आपको बताती हूँ। जैसे कि आपके बच्चे दूध पीते हैं सुबह या शाम, तो आपने क्या करना है, दूध उबाल लेना है जितना दूध वो पीते हैं इस तरीके से। अब इसमें से थोड़ा सा दूध एक कटोरी में अलग कर लीजिए इस तरीके से। दोस्तों, इस कटोरी में आपने केसर के चार से पांच धागे डाल लेने हैं और इसको थोड़ी देर के लिए ढककर रख देना है ताकि इसका सारा अर्क, केसर का सारा अर्क दूध में आ जाए। पाँच से सात मिनट के बाद दोस्तों आपने इस दूध को वापस उसी दूध में मिला देना है जितना दूध आप अपने बच्चे को पिलाने वाले हैं। दोस्तों, इसमें आप फिर मीठा डाल सकते हैं या फिर कॉम्प्लान, बॉर्नवीटा जो भी डालते हैं वो भी डाल सकते हैं और इसको छान कर बच्चों को दे सकते हैं। बच्चों को पता भी नहीं चलेगा कि उन्होंने किस औषधि का प्रयोग किया है और वो बार-बार बीमार नहीं पड़ेंगे। यदि आपके बच्चे बार-बार बीमार होते रहते हैं और दवाई का सहारा लेना पड़ता है आपको उन्हें ठीक करने के लिए, तो उस दवाई से बचने के लिए दोस्तों आप उनको केसर का दूध पिलाएं हर रोज। इससे क्या होगा, उनकी आंखें भी तेज रहेंगी, दिमाग भी तेज रहेगा और उनका जो इम्यून सिस्टम है वो मजबूत रहेगा, वो बार-बार बीमार नहीं पड़ेंगे। तो जो आप पैसा दवाइयों पर खर्च करते हैं बच्चों को सही रखने के लिए या अपने आप को, तो वो पैसा यहाँ पर खर्च कर दीजिए केसर लाने में। केसर दोस्तों थोड़ा सा महंगा होता है लेकिन आपको फायदे इतने देगा कि आपको दवाइयों की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों आप भी आज से ही इस तरीके से केसर का सेवन करें। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ में हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE करना और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकन है उसे भी दबा देना ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।